आज हम ये बहुत खुबसूरा थालपोस बनाने जा रहे हैं तो चलिए शुरू करते हैं पहले हम एक गाठ लगाएंगे उसके बाद पाथ चैन करेंगे एक दो तीन चार पाँच के बाद यहां पर पहले वाले चैन में इसे स्टीच कर लेंगे इसके बाद तीन चार दो तीन चार ऑसे इसमें आज बना ना है बनाके बचू दिखा रहे हैं अम यहांपर पहले वाले चैन में इसे पाशिछ कर लेंगे उसके बाद तीन चैन बनाएंगे एक दो तीन तीन चैन हमारा एक डबल कुरूशी हो गया उसके बाद दो चैन एक दो यहाँ पर हमें पांच चैन बना लेना है अब यहाँ पर जहाँ श्कीच के थे वहीं पर से एक डबल कुरूशी हो उसके बाद यहीं पर दूसरे वाले चायन में एक डबल कुर्शेंग, यह देखें, उसके बाद फिर से दो चैन, एक, दो, दो चैन करके यहीं पर एक डबल कुर्शेंग, उसके बाद वाले चैन में एक डबल कुर्शेंग, उसके बाद फीर से 2 चैन एक डू बूल है पूरी लाइन ऐसे ही बना लेना है कुछा बना लिया है अब इस पांच चैन में यहां पर इसे स्टीच कर लेंगे इसमें देखी हमारा दो चैन वाला बारह जग हो पर है एक दो तीन चार पांच चेश साथ आठ नौ दस एगारह बारह अब यहां पर हमें एक चैन लेकर इसे कट कर लेना है अब दूसरा धाग लगाएंगे पहले एक गाठ लगा लेंगे उसके बाद आप कहीं से भी इसे स्टीच कर सकते हो देखिए हमें स्टीच कर लिया अब तीन चैन एक दो तीन चैन करके यहीं पर हमें एक डबल कुरिशे बनाना है देखिए ऐसे यह फंदा हमें इसे में रख लेना है फिर एक और बार बनाएंगे यह देखिए इसे भी हमने यहीं पर रख लिया यह भी हमारा तीन हो गया है एक बला और बनाएंगे वैसे ही देखी आभी हमारा चार फन्दा हो गया है कि इसके बाद ये को है पांच पांच श्इस देखिए एक दो तीन चार पांच घशे एक साथ यह से कर लेंगे कि उस्कुबद दो चैन करके इस दूसरे वाले चैन में फिर से वैसे ही पांच वर बनाएंगे देखिए एक खंदा हमने उतार लिया एक इसी में रह गया कि इसे वैसे ही इसे हमें पांच वर बनाना है शे फंदा हमने यहां पर कर लिया एक दू तीन चार पांच शे एक सांथी से स्टीच कर लेंगे इसके बाद दो चैन एक दू अब पूरा राउन ऐसे ही बनेगा बनाके आपको लिखा रहे हैं यह देखे हमने लाइन पूरा कर लिया है अब यहां पर इसे स्टीच कर लेंगे इसके बाद एक और बार इस्टीच कर लेंगे इसके अदिप चैन दे कर इसे कट कर लेंगे पर इस लाइन में अमारा थोड़ा सब इसे आएगा उसके बाद वाले लाइन में यह पुरा बड़ा बड़ा जाएगा पहले गांट लगा लेते हैं उसके बाद आप यहां से स्टीच कर लो उसके बाद तीन चैन एक दो तीन चैन करके इसी जगह पर हमें तीन डबल कुर्शे बनाना है एक चैन वाला और ये एक हमारा हो गया दो और ये तीन आप उसके बाद इस फूल के उपर हमें दो डबल कुर्शे बनाना है एक उसके बाद यहां पर दो दो हो गया उसके बाद इस दोचैन में तीन डबल कुर्शे ये दू ये तिन इस पुल के ऊपर दो बनेगा अब यहाँ पर हमेंसे स्टीज कर देंगे उसके बाद अब यहां पर इसे एक डबल कुरूशिया बना लेंगे, उसके बाद एक चैन छोरके दूसरे वाले में एक डबल कुरूशिया, उसके बाद दो चैन, एक दो, दो चैन करके यहां पर एक डबल कुरूशिया, उसके बाद एक चैन छोरके दूसरे वाले में एक डबल कुरूश है अब यहां पर इसे इस्टीच कर लेंगे उसके बाद इस द्धागी को कट कर लेंगे यह देखिए हमें यह देखिए हमने कितना अच्छा से बना लिया है पुरा बराबर हो चुका है अब इम यह धाग लगाएंगे पहले एक गाट लगा लेंगे उसके बाद कहीं से भी से स्टीच कर सकते हो तेन चैन एक दो तेन चैन करके वैसे ही जैसे हमने इस लाइन बनाया था एक पर हमने उतार लिया एक खंदा कुरुस में ही रह गया इसे ही हमें चार फंदे निकालना है इसमें हमें छे फंदे रखना है एक दो तीन चार पांच छे एक सांथी से स्टीच कर लेंगे इस बाद दो चैन एक दो चैन करके वैसे ही इस दो चैन में हमें फिर से बना लेना है ऐसे ही हम पूरा लाइन बनाएंगे बना के आपको दिखाएंगे देखिए हमने यह लाइन पूरा कर रहा है जैसे इस लाइन में बना लिया है अब यहां पर इसे स्टीच कर लेंगे धागे को कट कर लेंगे अब हम दूसरा धाग लगाएंगे पहले यह गाट लगाएंगे और यहां सही से स्टीच कर लेंगे जोटीन चैने एक दो तिन करके यहीं पर एक डाबल कुरिश्य, यहां पर हमें और यहां पर फूल की उपड़ में पर दो दबल क्रूश को फिल जएी बनाना है इसी में यहां पर यहां पर नुन हो तो अपर दो ओ Usually偈, फूल की उपड़ यहां पर हमें से स्टीच करेंगे उसके बाद तीन चैन एक दो तीन हमारा एक डबल कुरिशे हो गया दो चैन और करेंगे पास चैन हो गया अभी यहीं पर एक डबल कुरिशे उसके बाद एक डू इस लैना में हमें दू चैन छोड़ना है venack स्टीच स्ट तर्णि फॉल्व रहे आइसे ही बनेगा बना क्या खाएंगे यहां पर हमें इससेshit स्टीच कर लेंगे एक चान देकर इसे कट कर लेंगे अहल दूसरा धाक लगाएंगे पहले एक गठ लगा लेंगे उसके बाद आप कहीं से भी इसे स्टीच कर सकते हो एक दो तीन चान कर लिया अब ऐसे ही जैसे हमने नीचे गाले बनाये थे ऐसे ही हमें एक फंदा कुरूस में ही रख लेना है एक दो तीन चार कर लेंगे उसके बाद दो चैन करके इस दूसरे वाले में वैसे ही फिर से हमें बना लेना है देखी एक एक फंदा में उतारना है और एक फंदा इसमें रख लेना है देखे ये च्छे हो गया है एक दो तीन चार पांचे से एक साथ हम इसे इस्टीच कर लेंगे रद दो चैन कर लेंगे एक चैन कर लेंगे ये बना अब हम दूसरा धागे लगाएंगे पहले गांट लगा लेंगे उसके बाद यहां इसे इस्टीच कर लेंगे इस्टीच करके यहींपर एक डबल प्रुस्य बनाएंगे एक चैन वाला हमारा दो डबल क्रुस्य हो गया यहां पर हम दूई डबल क्रुस्य बनाएंगे अफूल के उपर दो डबल प्रुस्य एक और यह दो इसके बाद यहां पर दो चैन में दो डबल प्रिस्यों यह लाइन ऐसे ही बनेगा यह लाइन पूरा करके आपको दिखा रहे हैं यह लाइन पूरा हो गया है हम यहां पर इसे स्टेज कर लेंगे यह लोल्पंगर है उसके बाद यहां पर पांच चैन करेंगे एक दो तीन चार पांच तीन चैन हमारा दबल प्रुसिय वह हो गया और दू ऐसे यहीं पर एक डूब पूशिय कुछ नहें के दीसरी वाले में दबल कुर्सियों कि उसके बाद दो चैन ऐप दो चैन करके यह इसके बादब दूच्यों के दीसरी वाले में पर कुर्सियों को यहां से इस लाइन से उपर ऐसे ही बनेगा ये बना है वैसे ये बना है वांग से view पर ऐसे ही बनता जाएग जो अब ईफीर नहीं आता स्वाइग आपको दिखा रहे हैं यह फूल यहां पर बंगा लेंगे लिश्रस नागाई अब अब यह थालपोस कमपिलीट हो गया है देखिए हमने जालर भी बना लिया है आप कैसा भी जालर बना सकते हो अगर आपको नहीं आता हो जालर बनाना तो हम दिस्क्रिप्शन बक्स में दे देंगे आप वहां से बना लेना तो वीडियो कैसा लगा आपको कमेंट कीजिए // cambiar є है देखिए हम प्रता है जापको किज पैसी